हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। और दोस्तों, इस वक्त जो एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो रही है कि जो कि रशिया के सदर पुतिन की जो मुलाकात हो रही है भारत के अंदर नरेंद्र मोदी से, जिसको मोदी पुतिन समिट कहा जा रहा है। और ये बातें चल रही हैं कि दोनों ममालिक के जो ताल्लुकात हैं वो डिफेंस तक नहीं रहने चाहिए, वो इनोवेशन तक भी जाने चाहिए, वो डेवलपमेंट में भी जाने चाहिए, वो प्रोडक्शन में भी जाने चाहिए। और जो इस वक्त सबसे बड़ी एक समझें कि इंडिया को एडवांटेज होने वाला है वो ये है कि इसकी बहुत सारी सारी बातें डिफेंस के कॉपरेशन भी हैं, फॉरेन पॉलिसी की चीजें भी हैं। मैं पहले शुरू करता हूँ एक एक करके। डिफेंस की पहले बात करते हैं। आपको पता है कि एस फोर हंड्रेड इंडिया ने लिया और जो कि तकरीबन five point four billion dollar का था, बड़ा एक मंसूबा था जो कि अमेरिका ने अमेरिका को नाराज करते हुए लिया गया। और ये अब जारी बात है सरफेस टू एयर मिसाइल है जो कि इंडियन एयरफोर्स को मिला है, जो कि इंडिया की जिसने बहुत manifold capability and capacity enhance कर दी है। दूसरा ये है कि जो सात लाख ए के टू जीरो थ्री जो राइफल है वो इंडिया को मिल रही है। ये एक ए के फोर्टी सेवन की एडवांस वर्जन है और ये कहा जाता है कि छह सौ बुलेट्स एक मिनट के अंदर ये फायर करती है, छह सौ बुलेट। और दूसरा ये कि ये जो डिफेंस प्रोडक्शन है ये भी इंडिया में वो कर रहे हैं, ये भी प्लान है। अब इसमें और ये तकरीबन मेरा ख्याल है कोई जिसको अगर आप कह लें कि ये कोई इक्यावन बिलियन रुपीस का प्रोजेक्ट है। और ये A K two zero three assault rifle जो है जिसे छह सौ इक्यासी मिलियन डॉलर के जो है वो इक्वल होगा। एनी how इसकी फाइनल कॉस्ट तो बाद में आ जाएगी, लेकिन ये जो ये दोनों मुआहिदे पहले तो हो चुका है, लेकिन ये मुआहिदा जो है ये भी ऑन कार्ड्स है, ये होना है। वैसे मैं अगर आपको बताऊं, मैं Stockholm International Peace Research Institute की वेबसाइट देख रहा था जिसमें जो India's as a India's arm as a supplier है एज ए रशिया का अगर आप देखें तो ये पता चलता है कि दो सबसे ज्यादा अगर अमेरिका रशिया ने इंडिया को वेपन्स दिए हैं तो वो दो हज़ार ग्यारह से लेके बीस तक जो है वो वेपन दिया गया। तकरीबन बीस अरब डॉलर के वेपन तकरीबन तकरीबन जो है वो आए हैं रशिया से। जबकि दो हज़ार एक से लेके दो हज़ार दस तक यानी कि पिछली डेकेड जो है उसमें पंद्रह अरब डॉलर के वेपन आए हैं। जबकि नाइनटीन नाइंटी वन से लेके दो हज़ार तक आ जाएं तो वो सात आठ अरब डॉलर का वेपन इंडिया ने रशिया से लिया है। I am talking of Russia alone.
Starting from nineteen ninety one till twenty twenty, ये जो अभी है पिछले तीस सालों में आप समझ लें कि twenty billion and then fifteen billion, पैंतीस और आठ जो है आपका forty three billion, almost forty five billion dollar का इंडिया ने असला रशिया से लिया है पिछले तीस सालों में। जबकि अमेरिका का जो है वो जारी बात है इस पिछले अरसे में कुछ ज्यादा असला नहीं लिया गया। नाइनटीन नाइंटी वन और टू थाउजेंड के दरमियान तो अमेरिका ने असला दिया ही नहीं इंडिया को। फिर जो है दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार दस के लिए थोड़े मिलियंस का था। फिर दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार बीस तक जो है तकरीबन साढ़े चार बिलियन डॉलर का असला अमेरिका ने इंडिया को दिया है। इसी तरह फ्रांस है, फ्रांस को भी अभी इलेवन टू ट्वेंटी अगर आप दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार बीस तक आए तो तकरीबन ढाई या तीन डॉलर अरब डॉलर की ये परचेस सेल परचेस हुई है सेल हुई है। उसके अलावा इसराइल, यू के जो बाकी ममालिक हैं, यू के के साथ थोड़ा कंसिस्टेंट रहा, लेकिन रशिया के साथ उनकी बड़ी एक कंसिस्टेंट डील रही है। जैसे मैंने बताया almost forty five billion dollars weapon starting from nineteen ninety one till two thousand twenty तक की मैं आपको बात बता रहा हूं। अब देखें कि ये क्या कर रहे हैं, जो कि एक बड़ा, जिसको मैं बड़ी डेवलपमेंट समझता हूं, जिस डेवलपमेंट को समझना चाहिए, और वो है कि टू प्लस टू पे बड़ा फोकस हो रहा है। अब जो टू प्लस टू था बेसिकली अमेरिकन ने शुरू किया, और two plus two dialogue means के जो फाइनेंस फॉरेन मिनिस्टर्स हैं और जो डिफेंस मिनिस्टर हैं ये आपस में इंगेज करेंगे। अच्छा, जब टू प्लस टू डायलॉग होगा तो उसमें, और अभी it is expected ये होना है, तो ये एक बड़ी बार्गेन है, एक चिप होगी, जारी बात है दोनों ममालिक की एक दूसरे के ऊपर। और इंडियंस नहीं चाहते कि रशिया जो है that should be completely in Chinese fold. Russians Indians आते हैं, हालांकि रशियंस परेशान थे the way America India was tilting towards Quad, लेकिन रिसेंटली कुछ जो स्टेटमेंट्स आई हैं वो रशियन फॉरेन मिनिस्ट्री से, वो ये कि हम समझते हैं कि जो इंडिया है वो अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी को लूज नहीं करेगा और वो एज ए सैटेलाइट वो एक ऐसी सैटेलाइट स्टेट नहीं बनेगा जिस तरह अमेरिका उसको चाहता है, इस तरह के उन्होंने स्टेटमेंट दी थी। सो it seem के या तो ट्रम्प पुतिन के आने की वजह से वो इस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहे थे, या वो समझ रहे हैं कि वाकई जो क्वाड में क्वाड के अंदर क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग के अंदर जो मिलिट्री कंपोनेंट ऐड नहीं हुआ उसकी वजह से भी इंडिया को अप्रिशिएट में भी किया जा रहा है, क्योंकि अमेरिकन को they had to go for AUKUS Australia U S U K का जो अलायंस बना और उसमें मिलिट्री कंपोनेंट भी है। अब ये जो टू प्लस टू है, ये इंडिया जो है वो क्वाड के तमाम ममालिक, जो भले ऑस्ट्रेलिया हो, जापान हो, अमेरिका हो, उसके साथ वो टू प्लस टू डायलॉग कर रहा है, जिसमें फॉरेन फाइनेंस फॉरेन मिनिस्टर्स और डिफेंस मिनिस्टर जो हैं वो एक डायलॉग करते हैं और एक बड़ी पैमाने पे जो है वो इंगेजमेंट्स भी करते हैं। अब रशिया के साथ अगर ये टू प्लस टू करते हैं तो इसको ज़ाहिर बात है, रशिया का एक एडवांटेज ये होगा कि वो जो फॉरेन पॉलिसी इश्यूज के ऊपर, डिफेंस के ऊपर जो मामलात हैं, उसमें एक इनहेंस्ड कोऑपरेशन हो जाएगा। अब फिर वो ये नहीं रहेगा कि जी डिफेंस वाले अलहदा सोच रहे हैं, फॉरेन पॉलिसी अलहदा सोच रहे हैं। ये बेसिकली सिंक्रोनाइजेशन चाहते हैं। ये जो इंटरऑपरेबिलिटी की बात होती है कि जिस तरह आर्म फोर्सेस के अंदर किस तरह एक दूसरे को के अंदर कनेक्शन डेवलप किया जाए, किस तरह एक दूसरे के साथ मिलके काम किया जाए, ये इसी तरह डिफेंस एंड फॉरेन पॉलिसी को मिला के काम करने की एक चीज है जिसको इंडिया ऑलरेडी बाकी ममालिक के साथ भी कर रहा है, लेकिन इंडिया जो है वो रशिया के साथ भी इस चीज को इंट्रोड्यूस करा रहा है कि हाँ भाई, हम ये चीज करेंगे। अब इसमें आके जो अगर आप समझें कि रशियंस के लिए तो ये बड़ी खुशी की बात होगी, क्योंकि वो समझते हैं कि रशिया के साथ एक special and privileged strategic partnership है और और ये जो टू प्लस टू फॉर्मेट है, इसमें जो आउटस्टैंडिंग एक दूसरे के दरमियान को मामलात थे, वो उसको एड्रेस कर लेंगे और इंडिया की जो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी है, इसको रशियंस भी इंजॉय करेंगे, because जैसे मैंने बताया कि पिछले दस सालों में बीस अरब डॉलर का इंडिया ने असला खरीदा है, तो ये इंडिया को अपॉर्चुनिटी मिलती रहती है, क्योंकि अमेरिका के अंदर वो जो ब्यूरोक्रेटिक एक एनवायरनमेंट है, जिसमें आप समझते हैं कि कांग्रेस कुछ कह रही होती है, स्टेट डिपार्टमेंट कुछ है, डिफेंस कुछ है, तो वो क्योंकि वहां वो separation of power, executive, legislature और जुडिशरी का जो रहता है, तो उसमें जो लेजिस्लेचर एंड एग्जीक्यूटिव है, they try to overlap, एक दूसरे की पावर के ऊपर वो करते रहते हैं और वहां पे कांग्रेस अपनी चीजें मनवाती रहती है। लेकिन रशियंस में तो नहीं, वहां पे तो वन मैन शो है, they go and they get it done। So ये जो चीजें हैं, मैं समझता हूँ कि ये एक रशिया को होगा, एडवांटेज होगा। और दूसरा ये है कि इंडिया रशिया दुनिया को ये पैगाम दे रहा है कि वो रशिया उसके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। वो चाइना को भी पैगाम दे रहा है कि भाई, तुम्हारी इंडिया रशिया के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात है, but that does not mean कि we have bypassed Russia। सिर्फ एक चीज वो कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि इंडिया चाइना एनिमोसिटी, जो जो राइवलरी है, वो एक दूसरे के थोड़े सामने आ गए हैं because of this L A C crisis और जो दोनों ममालिक एल ए सी के ऊपर मिलिट्री हार्डवेयर पहुंचा रहे हैं और वहां पे वेपन्स की पहुंच हो रही है। और और दूसरा ये है कि India has gone into Quad, ये एक डेवलपमेंट हुई है और मेरा ख्याल है कि दी दी चाइनीज वांटेड कि हम इंडिया पर जरा प्रेशर डालें कि एल ए सी के ऊपर जरा इनको इनके रिसोर्सेज इनको एग्जॉस्ट करें। इसीलिए बहुत सारे लोग इंडिया के अंदर कह रहे हैं कि the Indian should not have invested और India should not have fought with the ये जो टेररिज्म की बात कर करके जी के जो कश्मीर के अंदर टेररिज्म है, उसकी तरफ नहीं जाना चाहिए था। They should have prepared against China, China के अगेंस्ट प्रिपेयर करना चाहिए था, because China जो है वो uh, एक बड़ा थ्रेट है as compare to what many in Indians। Indian सरकार तो ये समझती है कि जो सबसे बड़ा थ्रेट है for them, that is internal security, that is Kashmir और वहां पे जो फ्रीडम मूवमेंट है और जिहाद और वो सारा कुछ चल रहा है। लेकिन इंडिया के अंदर लोग कहते हैं कि नहीं, they should have prepared themselves for for China. So अभी उनको प्रिपेयर करना पड़ रहा है against China because they are going for to Russia के पास जा रहे हैं एस फोर हंड्रेड के लिए, फिर राफेल लेने फ्रांस के पास चले गए, फिर uh, जो एस यू वीज जो हैं, uh, क्या नाम है उसका, एरियल व्हीकल जो ड्रोन्स हैं वो उसके लिए वो इसराइल के पास जा रहे हैं। तो ये जो इतनी मिलिट्री शॉपिंग इंडिया कर रहा है, they should have done it long before. और जिस तरह फॉर एग्जांपल एयरक्राफ्ट कैरियर्स।